तो स्वागत है आपका और एक संडे विद SUPER BATTLE में, और ये रहे आज के क्वेश्चंस। तो अब शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, क्या Spiderman Captain America के sheild के लिए Worthy है? अब इसका आंसर ढूंढने के लिए हमें sheild के हिस्ट्री को देखना पड़ेगा। तो जब हॉवर्ड स्टार्क ने ये sheild बनाई थी तब इसकी कोई वैल्यू नहीं थी, सबको बस इस बात से फ़र्क पड़ता था कि ये sheild वाइब्रेनियम से बनी है। लेकिन जब स्टीव रॉजर्स ने इस sheild को अपने हाथ में लिया तब इस sheild के साथ उसकी लेगेसी जुड़ गई। अब ये sheild उम्मीद और फ्रीडम को रिप्रेजेंट करती है। Falcon and the Winter Soldier का इतना बड़ा इवेंट होता ही नहीं अगर सैम गवर्नमेंट को sheild ना देता तो। कभी आपने सोचा है कि कैप्टन ने बकी को sheild क्यों नहीं दी? क्योंकि सबसे पहली बात, बकी पिछले सत्तर साल से लगातार फाइट करता आ रहा है और बकी के लिए आगे चलकर काफ़ी हार्ड हो जाता विंटर सोल्जर के कैरेक्टर से पूरी तरीके से बाहर निकलकर Captain America बनना। और बकी फ्रीडम को रिप्रेजेंट कर सकता है, लेकिन वो एक विंटर सोल्जर था, उसका पास्ट इतना भयानक है कि उसे कभी भी करप्ट किया जा सकता है। कोई भी इंसान जब सुपर सोल्जर बनता है वो पावर गेन करने के पीछे भागने लगता है, और इसलिए जीमो के हिसाब से दुनिया में कोई दूसरा स्टीव रॉजर्स नहीं बना। लेकिन आगे चलकर सैम विल्सन Captain America बन गया। अब सैम ही Captain America क्यों बना? क्योंकि सैम और स्टीव रॉजर्स दोनों सेम कैरेक्टर शेयर करते हैं। सिविल वॉर में स्टीव गवर्नमेंट के अगेंस्ट चला गया था और सेम काम सैम विल्सन कर सकता है। दोनों अपने कंट्री के लिए शहीद होने के लिए तैयार है। दोनों को इस sheild और इंसानों की लाइफ की वैल्यू पता है और इन दोनों को न्यूट्रल होकर बड़े डिसीजन लेने आते हैं। इनके लिए पहले इंसान आते हैं, फिर गवर्नमेंट और कोई ऑर्गेनाइजेशन। और Captain America की sheild को अपने हाथ में लेना मतलब हिम्मत, आज़ादी और हिफाजत को रिप्रेजेंट करना। और अभी Spiderman एक टीनेजर है। Spiderman के कंपैरिजन में सैम और स्टीव के पास ज़्यादा लाइफ एक्सपीरियंस है, उनकी सोच काफ़ी ज़्यादा मैच्योर हो चुकी है, कोई उन्हें कुछ भी बोल दे वो सोच समझ कर एक्ट करते हैं। लेकिन पीटर पार्कर अभी एक्सपीरियंस गेन कर रहा है, वो किसी की भी बातों में बड़ी जल्दी से आ जाता है। Spiderman इस sheild के लिए Worthy बन सकता है, लेकिन तब जब उसकी एज पच्चीस से ज़्यादा हो, क्योंकि तब वो ज़्यादा अच्छे से सोच सकता है। Spiderman अभी के लिए हिम्मत, हिफाजत और आज़ादी को रिप्रेजेंट नहीं करता है और अभी उसके पास वो क्वालिटी नहीं है जो Captain America के पास होनी चाहिए। इसलिए अगर हम बात करें कंक्लूजन की तो हाँ, Spiderman Captain America के sheild के लिए Worthy बन सकता है, इनफैक्ट कोई भी बन सकता है, बस उसके अंदर ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए। सबसे पहले उसके अंदर इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि टाइम आने पर वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट चला जाए। सेकंड, हमेशा न्यूट्रल होकर डिसीजन लेना चाहिए। sheild जिसकी भी पास हो उसे ना तो पॉलिटिकल पावर से डरना चाहिए और ना ही किसी ऑर्गेनाइजेशन से। थर्ड, वो रेसिस्ट नहीं होना चाहिए। और फोर्थ, उसमें हिम्मत होनी चाहिए कि वो अपनी कंट्री के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए रेडी हो जाए। और ये क्वालिटी जिसमें हो वो Captain America के sheild उठाकर उसकी लेगेसी को आगे बढ़ा सकता है। लेकिन मेरे ओपिनियन से Spiderman अभी sheild को उठाने लायक नहीं है, क्योंकि अभी वो अपने ग्रोन अप फेज में है और उसकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी इतनी अच्छी नहीं है। लेकिन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको क्या लगता है, क्या Spiderman Captain America के sheild के लिए Worthy है? मेरे ओपिनियन से तो अभी के लिए नहीं है।
सेकंड क्वेश्चन, वकांडा के Dora-Milaje versus Valkyries. अब सबसे पहले बात करते हैं Dora-Milaje की। तो ये फीमेल फोर्स वकांडा की आर्मी है, जिनका काम है वकांडा और उनके राजा को प्रोटेक्ट करना। Dora-Milaje में जो शामिल होता है उसे बचपन से ही ट्रेनिंग दी जाती है, जिसका रिजल्ट ये आता है कि जब वो 22-23 साल के होते हैं वो मास्टरी कर चुके होते हैं हैंड टू हैंड बैटल और वेपन को यूज़ करने में। Dora-Milaje के रिफ्लेक्सेस भी काफ़ी फास्ट होते हैं और कुछ भी हो जाए लेकिन ये अपने राजा के लिए हमेशा लॉयल रहती है। Dora-Milaje के पास एक वकांडियन स्पेयर होता है जो वाइब्रेनियम से बना है। इस स्पेयर के साइज़ को बड़ा या छोटा किया जा सकता है और सेम स्पेयर का यूज़ करके इन्होंने किलमोंगर से फाइट की है, आउटराइडर्स को मारा है, कोर्वस ग्लेव जो थैनोस का बच्चा है वो भी इस वेपन से मारा गया था। और अभी Falcon and the Winter Soldier में इन्होंने सैम और जॉन वर्कर को तो बिना किसी प्रॉब्लम के कूट दिया। इनफैक्ट फाइट के बाद जॉन वर्कर खुद कंफ्यूज था कि बिना सुपर सोल्जर सेरम के ये फीमेल फोर्स इतनी पावरफुल कैसे थी। लेकिन दूसरी तरफ है Valkyries. Valkyries एसगार्ड की फीमेल आर्मी है। Valkyries को भी बचपन से ट्रेनिंग दी जाती है, लेकिन एसगार्डियन होने की वजह से ये हज़ारों साल जीती है। जिस वैल्करी को हमने थॉर रैग्नारोक में देखा उसकी उम्र थॉर से भी ज़्यादा थी, क्योंकि जब थॉर पैदा हुआ था तब वो हेला से फाइट कर रही थी। Valkyries के पास अपना फेमस हथियार होता है जिसका नाम है ड्रैगन खंजर और इंग्लिश में इसे ड्रैगन फैंग कहा जाता है। ये वेपन एसगार्ड का आइकॉनिक वेपन है क्योंकि ये सिर्फ Valkyries के लिए बनाया जाता है। Valkyries ने बड़ी आसानी से हल्क को नॉकआउट कर दिया था। ये बात अलग है कि हल्क यहाँ गुस्से में नहीं था, लेकिन वैल्करी भी यहाँ सीरियस नहीं थी। लोकी भी इसके सामने हार चुका है और डेड आर्मी को तो यह बिना किसी प्रॉब्लम के मार रही थी। आज से 1500 साल पहले ओडिन ने Valkyries को भेजा था हेला को मारने के लिए, लेकिन बदले में वो सब मारी गई। एक जिंदा बच गई जो आज एसगार्ड की रानी है। अब बात करते हैं कि अगर ये फाइट करते हैं तो विनर कौन बनेगा। तो Dora-Milaje जो है वो वकांडा की बेस्ट वॉरियर्स होती है और उनके वेपन्स भी वाइब्रेनियम से बने होते हैं। लेकिन Valkyries की जो पावर लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल पर है। एक एवरेज एसगार्डियन ही ह्यूमन के पीक लेवल पर होता है। Valkyries की फिजिकल स्ट्रेंथ और उनकी बैटल एक्सपीरियंस के सामने Dora-Milaje कुछ भी नहीं है। जो वैल्करी ने हल्क के साथ किया, आपको लगता है वो कभी ओकोए या फिर आयो कर सकती है? मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं, क्योंकि इनकी स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी उस लेवल पर बिल्कुल नहीं है। Valkyries का लाइफ और बैटल एक्सपीरियंस, उनके फाइट करने का तरीका, उनकी फिजिकल और will power Dora-Milaje से काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए इनकी बैटल में Valkyries विनर बन जाएगी। थर्ड क्वेश्चन, क्या Dormammu Thanos को इन्फिनिटी स्टोन्स के साथ बीट कर पाता? तो सबसे पहले तो हमें यह जान लेना चाहिए कि थैनोस अपने फिजिकल पावर से Dormammu को कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि Dormammu एक एंटिटी है जिसके साइज़ के सामने थैनोस चींटी बराबर है।
थैनोस क्या ही कर लेगा Dormammu के सामने, लेकिन जब थैनोस के पास इन्फिनिटी गॉन्टलेट होगा तब इनकी फाइट को हम फेयर बोल सकते हैं। अब इन्फिनिटी स्टोन सिर्फ अपने यूनिवर्स में काम करते हैं और वो Dormammu पर भी काम करेंगे, क्योंकि Dormammu जो डार्क डायमेंशन को अपने साथ लेकर घूमता है वो इस यूनिवर्स का एक हिस्सा है। तो अब अगर Dormammu के सामने थैनोस इन्फिनिटी गॉन्टलेट के साथ आता है तो Dormammu के लिए ये फाइट काफ़ी हार्ड हो जाएगी, क्योंकि भले ही थैनोस डॉक्टर स्ट्रेंज की तरह टाइम लूप नहीं बना सकता क्योंकि उसे स्पेल कास्ट करना नहीं आता है, लेकिन थैनोस के पास अब भी रियलिटी स्टोन है। थैनोस पावर स्टोन से Dormammu पर अटैक कर सकता है, तो Dormammu को इससे थोड़ा फ़र्क तो पड़ना चाहिए, लेकिन रियलिटी स्टोन के सामने Dormammu कुछ नहीं कर सकता। रियलिटी स्टोन से थैनोस Dormammu की साइज़ और शेप को चेंज कर सकता है, और अगर थैनोस ने स्नैप कर दिया तो शायद Dormammu का एग्जिस्टेंस ही इस यूनिवर्स से ख़त्म हो जाएगा। हो सकता है कि जितना हम सोच रहे हैं Dormammu उससे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो, लेकिन उसके पास कोई फीट्स नहीं है, इसलिए अभी के लिए हम ऐसा बोल सकते हैं कि Dormammu थैनोस को बीट कर सकता है, लेकिन सिर्फ तब जब उसके पास इन्फिनिटी गॉन्टलेट ना हो या फिर वो थैनोस को आउटस्मार्ट कर दे, नहीं तो इन्फिनिटी स्टोन्स के सामने तो Dormammu की नहीं चलने वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर Captain America जिंदा होता और वो Falcon and the Winter Soldier में होता तो क्या वो हैंड टू हैंड बैटल में Dora-Milaje को बीट कर पाता? तो सबसे पहले तो Captain America अभी जिंदा है। Falcon and the Winter Soldier में ऐसा कभी नहीं बोला गया कि Captain America मर चुका है। यहाँ पर यह कहा गया था कि स्टीव अब जा चुका है। हो सकता है कि वो स्पेस में निक फ्यूरी के साथ हो या फिर कहीं पीसफुली अपनी ज़िंदगी बिता रहा हो, लेकिन वो अभी एमसीयू में ज़िंदा है। और हाँ, अगर Captain America उस सीरीज़ में होता तो वो Dora-Milaje को बीट कर देता, क्योंकि कैप्टन एक पीक ह्यूमन है जिसकी वजह से उसकी स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी Dora-Milaje से काफ़ी बेहतर है। स्टीव रॉजर्स एमसीयू के कुछ पावरफुल कैरेक्टर्स के साथ फाइट कर चुका है, जैसे टोनी, अल्ट्रॉन और थैनोस। ब्लैक पैंथर, किलमोंगर और Captain America की जो स्ट्रेंथ लेवल है वो सेम लेवल पर है, लेकिन किलमोंगर ने Dora-Milaje को बड़े आसानी से पेल दिया था। और वैसे देखा जाए तो बकी भी एक सुपर सोल्जर है और वो अकेले ही इन दोनों वकांडियंस को पेल देता, लेकिन वकांडियंस ने कभी बकी पर भरोसा नहीं किया और इसलिए उन्होंने डिटैचेबल हाथ बनाकर उसे दे दिया था, ताकि अगर फ्यूचर में बकी वकांडा के खिलाफ हो जाए तो उसका हाथ निकालकर उसे थोड़ा कमज़ोर कर दिया जाए। लेकिन स्टीव रॉजर्स के पास ऐसी कोई वीकनेस नहीं है, इसलिए अगर स्टीव रॉजर्स और Dora-Milaje से फाइट करता तो वो उस फाइट में विनर बन जाता। लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस थे कि अगर जॉन वॉल्कर की जगह स्टीव रॉजर्स होता तो वो बात करके Dora-Milaje को कन्विंस कर लेता और आयो को तो शायद वो कभी टच भी ना करता। तो आज के क्वेश्चंस पूरे हो चुके हैं। अब मुझे पता है आज की वीडियो थोड़ी छोटी थी, लेकिन मैं पिछले एक हफ्ते से कोविड ऑर्गेनाइजेशन के चक्करों में लगा हुआ था और उनकी हेल्प मुझे करनी ही थी, इसलिए मुझे थोड़ा कम टाइम मिला। लेकिन अगले संडे SUPER BATTLE में प्रॉमिस करता हूँ बहुत बड़ी होगी, <laughs> मतलब इतनी भी बड़ी नहीं होगी, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट की। और अब अगर आपको वीडियो पसंद आए होगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी वीडियो देखने के लिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय।